19वें एशियाई खेलों का समापन हो चुका है चीन के हांगझोउ शहर में और भारत ने 100 से ज़्यादा मेडल जीतकर इतिहास रच दिया है। तो फ्रेंड्स, ये जो 19वां एशियन गेम्स है 2023 वाला, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स आपको मैं बताना चाहता हूं कि जो एशियन गेम्स है 2023 वाला, इसका आयोजन 2022 में होना था, लेकिन कोरोना वायरस के कारण इसका आयोजन 2023 में हुआ है। ठीक है, इसलिए आप इसे Asian games 2023 भी बोल सकते हो, Asian games 2022 भी बोल सकते हो। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, चीन देश। चीन देश जो है ये 19वें एशियाई खेल की पदक तालिका में पहले स्थान पे रहा है। डिटेल से हम समझते हैं। देखो, मैंने आपको ये बताया कि जो चाइना है यानी कि पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है, ये नंबर वन पे रहा है। इसने टोटल मिला के मेडल जीते हैं 383 और जिसमें कि गोल्ड कितने हैं 201 हैं। वहीं अगर हम बात करें नंबर टू पे, नंबर टू पे जापान रहा है। जापान ने टोटल मिला के एक सौ अट्ठासी मेडल, मेडल जीते हैं। नंबर थ्री पे रहा है Republic of Korea. Republic of Korea ने 190 मेडल जीते हैं। वहीं अगर हम बात करें अपने प्यारे भारत की, हमारा प्यारा भारत ने कुल मिला के 107 मेडल जीते हैं और भारत रहा है चौथे स्थान पे। देखो फ्रेंड्स, ये जो टेबल है ना आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस टेबल से ना तीन से चार क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहला तो क्वेश्चन यही बनेगा कि सबसे ज़्यादा मेडल किसने जीता है, तो चीन ने जीता है। चीन रहा है नंबर वन पे। आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि इंडिया कौन से नंबर पे रहा है, इंडिया रहा है फोर्थ नंबर पे। अगर आपसे पूछा जाए कि इंडिया ने टोटल मेडल कितने जीते हैं, तो इंडिया ने टोटल मेडल जीते हैं 107। इसका आपको मैं एक ट्रिक दे देता हूँ। आपको पता है कि एशियन गेम्स कब हो रहे हैं, 2023 में हो रहे हैं। अगर इसे आप टोटल करते हो तो कितना आता है, ये सेवन आता है। और आप सभी को पता है कि इंडिया ने 100 प्लस मेडल जीते हैं, यानी कि 107 मेडल जीते हैं इंडिया ने। और एक क्वेश्चन एग्जाम में आपसे ये भी पूछा जाएगा कि सबसे ज़्यादा गोल्ड किसने जीते हैं, सबसे ज़्यादा गोल्ड जीते हैं चाइना ने, और इंडिया ने 28 गोल्ड जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Asian games 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन ए, हांगझोउ, चीन। चीन का शहर है हांगझोउ, यहाँ पर Asian games 2022 का आयोजन हुआ है। फ्रेंड्स, ये है आपके सामने हांगझोउ शहर की फ़ोटो। अगर हम बात करें लोकेशन की कि इंडिया की लोकेशन कहाँ पर है मैप में, देखो फ्रेंड्स, ये है हमारा प्यारा भारत, आप ये देख सकते हो। और जो चाइना है, आप सभी को पता है कि हमारा ना पड़ोसी देश है। तो ये जो चाइना का मैप आपके सामने शो हो रहा है येलो कलर का, ठीक है, इसमें जो आपको ये वाली जो लोकेशन आपको दिख रही है ना, यही है हांगझोउ शहर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं। फिर जितने भी आपको अभी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताऊंगा ना, इसमें से आपको एक या दो क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है संस्करण। तो जो एशियाई खेल है 2023 वाला, ये 19वां संस्करण है, ये आपने ध्यान रखना है। आयोजन कब से कब तक हुआ? 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023 तक इसका आयोजन हुआ है। उद्घाटन कहाँ पर हुआ? ओलंपिक स्पोर्ट्स सेंटर हांगझाऊ, चीन में। मोटो की बात कर लेते हैं। Asian Games 2023 का जो मोटो है वो है heart to heart at future. Official theme song है विद you and मी। और आपको बताना चाहता हूँ कि चीन ने ना तीन बार Asian Games की मेज़बानी करी है। कब कब करी है? पहली बार 1990 में, दूसरी बार 2010 में और तीसरी बार 2023 में। और भारत की तरफ से कुल कितने एथलीट शामिल हुए हैं? 655। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, 19वें एशियाई खेलों का आधिकारिक शुभंकर क्या था? फ्रेंड्स यहाँ पूछा गया है कि मैस्कोट क्या है Asian Games 2023 का, तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, चैन चैन, कॉन्ग कॉन्ग, लियान लियन। फ्रेंड्स ये तीनों जो है रोबोट हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो ब्लू कलर का रोबोट है ये है चैन चैन, येलो कलर का जो रोबोट है ये है कॉन्ग कॉन्ग और ये जो तीसरे वाला है ये है Lian Lian. I hope friends आपको शुभंकर के बारे में पता लग गया होगा कि 19वें एशियाई खेल का शुभंकर क्या रहा। डिटेल में समझते हैं। 19वें एशियाई खेलों में तीन रोबोट शुभंकर हैं। मेमोरीज ऑफ जियांगमन शामिल थे। तीन रोबोटों में कॉन्ग कॉन्ग जो है ये लियांगजू शहर के पुरातात्विक धरोहर को दर्शाता है, जबकि लियान लियन पश्चिम झील का प्रतीक है। तीसरा robot Chen Chen Beijing Hangzhou Grand Canal को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, भारत 19वें एशियाई खेल की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी भारत। भारत जो है चौथे स्थान पे रहा है, यानी कि फोर्थ नंबर पे रहा है। भारत ने 100 प्लस मेडल यानी कि टोटल मिला के 107 मेडल जीते हैं। ये चीज़ मैं आपको मैं टेबल से समझाता हूँ फिर से। देखो मैंने आपको बताया कि नंबर वन रैंक किसकी रही है, चाइना की रही है। चाइना ने 383 मेडल जीते हैं टोटल, जिसमें कि 201 है गोल्ड। वहीं अगर हम बात करें इंडिया की पोजीशन की, तो इंडिया रहा है फोर्थ नंबर पे, ठीक है। इंडिया टोटल मेडल जीते हैं 107, गोल्ड कितना है इसमें 28 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एशियाई खेल 2023 के उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन। फ्रेंड्स ये है हरमनप्रीत सिंह और ये है लवलीना बोरगोहेन। फ्रेंड्स आपको मैं इमेज दिखाता हूँ, यह है हरमनप्रीत सिंह और यह है लवलीना बोरगोहेन, ये ध्वजवाहक थे उद्घाटन समारोह में भारत के। वहीं फ्रेंड्स अगर हम बात करें ये जो एशियाई खेल का समापन हुआ है 8 अक्टूबर 2023 को, इसमें भारत के ध्वजवाहक कौन थे? पी आर श्रीजेश। यह है फोटो पी आर श्रीजेश की।
नेक्स्ट क्वेश्चन, Asian Games 2022 में भारत का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, पुरुष शूटिंग टीम ने। याद रखना है जो पहला गोल्ड जो दिलाया है भारत को Asian Games 2022 में वो है पुरुष शूटिंग टीम। डिटेल में समझते हैं प्रतियोगिता कौन सी थी? निशानेबाजी पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल। और टीम में कौन कौन है? दिव्यांश सिंह पवार, रुद्राक्ष पाटिल और ऐश्वर्या प्रताप सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वें एशियाई खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक किस देश ने जीते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, चीन। याद रखना है आपको 19वें एशियाई खेलों में सर्वाधिक जो गोल्ड है ना वो किस टीम ने जीता है? चीन देश की टीम ने जीता है। डिटेल से हम समझते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो टेबल है ना, इस टेबल से आपके एग्जाम में ना 3 से 4 क्वेश्चन डायरेक्ट बनते हैं। तो अब एक नया क्वेश्चन क्या बन गया कि सबसे ज़्यादा गोल्ड किसने जीते हैं? सबसे ज़्यादा गोल्ड जीते हैं चाइना ने, टोटल मिला के 201 गोल्ड, ठीक है। और टोटल मेडल कितने हैं चाइना के? 383। वहीं अगर हम बात करें कि जापान ने 52 गोल्ड जीते हैं, रिपब्लिक ऑफ कोरिया ने 42 और इंडिया ने 28 गोल्ड जीते हैं। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कि Asian Games 2023 में भारत ने कुल मिला के 28 गोल्ड जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 20वें Asian Games 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? फ्रेंड्स ये ना अगले वाले संस्करण की बात हो रही है। 19वां तो मैंने आपको बता दिया कि हांगझोउ चीन में हो रहा है। अब पूछा गया कि 20वें वाला कहाँ पे होगा 2026 में जिसका आयोजन होगा। आपका आंसर होगा जापान का जो आइची नागोया है, यहाँ पर 20वें Asian Games 2026 का आयोजन किया जाएगा। अब मैं आपको डिटेल से समझाता हूँ। देखो फ्रेंड्स, बात हो रही है यहाँ पे Asian Games की। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो Asian Games है ना, ये 4 वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि प्रेजेंट वाला, यानी कि जो अभी वाला हुआ है 2023 में 19वां Asian Games कहाँ पर हुआ है? हांगझोउ चीन में। ये तो आपको पता लग गया। और इससे पिछला वाला 18वां संस्करण था, कब खेला गया? 2018 में। कहाँ पर? इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबंग शहर में। और 19वें का जो अगला संस्करण है वो कौन सा है? 20वां संस्करण, जो कि अभी हाल ही में हमने क्वेश्चन पढ़ा, 2026 में खेला जाएगा जापान के आइची और नगोया शहर में। अब हम बात कर लेते हैं सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पहला संस्करण, ये 1951 में नई दिल्ली भारत में खेला गया था। अब फ्रेंड्स हम एटी जो 18वां Asian Games है, पिछले वाला जो हुआ है Asian Games 2018 में, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। 18वें Asian Games 2018 इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग शहर में आयोजित हुआ था। भारत ने 18वें एशियाई खेल में 70 पदक जीते थे, जिसमें कि 16 स्वर्ण थे। और वहीं अगर हम बात करें मेडल टैली में, तो मेडल टैली में भी चाइना ही नंबर 1 पे रहा था 289 मेडल के साथ, और इंडिया नंबर 8 पे रहा था 70 मेडल के साथ। फ्रेंड्स ये बात हो रही है 2018 Asian Games की।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Asian Games की शुरुआत कब हुई थी? सही आंसर होगा ऑप्शन डी 1951। 1951 में फ्रेंड्स Asian Games की शुरुआत हुई थी। और ये जो पहला Asian Games था कहाँ पर हुआ था? नई दिल्ली, भारत में हुआ था। ये भी आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। फ्रेंड्स मेरी हमेशा कोशिश ये रहती है कि कम टाइम में मैं आप सभी के लिए बेस्ट कंटेंट ला सकूं। और फ्रेंड्स अगर आपको ना गर्व महसूस हो रहा है कि भारत ने 100 से ज़्यादा मेडल जीते हैं तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद ज़रूर लिखें। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारत में अब तक कितनी बार एशियाई खेलों का आयोजन हुआ है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी 2 बार। भारत में अब तक कुल मिला के 2 बार एशियाई खेलों का आयोजन हुआ है। पहली बार हुआ था 1951 में और दूसरी बार 1982 में। डिटेल से हम समझते हैं, भारत ने अब तक 2 बार Asian Games की मेजबानी की है। पहली बार 1951 में, उद्घाटनकर्ता कौन थे? राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद। वहीं अगर हम बात करें दूसरी बार 1982 में हुआ था, उद्घाटनकर्ता कौन थे? राष्ट्रपति जेल सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, Asian Games 2022 में भारत ने किस खेल में पहली बार भाग लिया है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी क्रिकेट में। Asian Games 2022 में भारत ने ना क्रिकेट में पहली बार भाग लिया है और भारत ने क्या जीता इसमें? गोल्ड जीता। चीन के गुआंगझू शहर में 2010 में Asian Games में क्रिकेट को पहली बार शामिल किया गया था। ये भी आपको ध्यान रखना है कि क्रिकेट को Asian Games में कब शामिल किया गया? 2010 में जो गुआंगझू शहर में Asian Games हुए थे चीन में, उसमें शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने एशियाई खेल 2022 या बोल सकते हो एशियाई खेल 2023 में कौन सा पदक जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए गोल्ड। याद रखना है भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने गोल्ड जीता है एशियाई खेल 2023 में। भारत ने श्रीलंका टीम को 19 रन से हराकर स्वर्ण पदक जीता है। वहीं अगर हम बात करें कि भारत की जो पुरुष क्रिकेट टीम है इसने कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता है। ये भी आपको ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। बारिश से रद्द हुए मैच के बाद बेहतर वरीयता के कारण भारत को स्वर्ण पदक मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किस कंपनी को नामित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन ए अमूल। अगला क्वेश्चन, Asian Games 2023 जो कि 2023 में आयोजित हुए हैं, ठीक है, एशियन गेम्स 2022 जो कि 2023 में आयोजित हुए हैं, में भारत ने सबसे ज़्यादा पदक किस खेल में जीते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी एथलेटिक्स में। याद रखना है आपको, एथलेटिक्स में भारत ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं, ठीक है। और डिटेल में हम इसको समझते हैं तो भारत ने कुल मिला के 29 मेडल जीते हैं एथलेटिक्स में, जिसमें कि 6 गोल्ड है, 14 सिल्वर है और 9 ब्रॉन्ज है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, Asian Games 2022 में भारत ने सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक किस खेल में जीते हैं? मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था कि सबसे ज़्यादा मेडल किस में जीते हैं, एथलेटिक्स में। अब क्वेश्चन आ गया कि भारत ने सबसे ज़्यादा गोल्ड किस में जीते हैं, तो सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन बी, निशानेबाजी, यानी कि शूटिंग में भारत ने सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीते हैं। निशानेबाजी में भारत ने कुल मिला के सात स्वर्ण पदक जीते हैं और टोटल मेडल कितने थे निशानेबाजी में? बाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले फ्रेंड्स आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि आपके Ravi Sir की जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है ना वो लॉन्च हो चुकी है। हमारी पेड पीडीएफ की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. Google पे जाके आपको सर्च करना है। यहाँ पे आपको Ravi Sir की जो जीके की पीडीएफ है, ठीक है, Polity की पीडीएफ, Current Affairs की पीडीएफ, हर सब्जेक्ट की पीडीएफ मिल जाती है। मतलब आप कम टाइम में किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो हमारी eBOOK से। और इसी के साथ एक और गुड न्यूज़ ये है कि अगर आपको इस वीडियो का टेस्ट लगाना है या किसी भी टॉपिक का टेस्ट लगाना है तो आप हमारा मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हो। प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। Ravi Study IQ GK नाम से हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। Asian Games 2022 में भाला फेंक प्रतियोगिता में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, नीरज चोपड़ा। याद रखना आपको, नीरज चोपड़ा जो है Asian Games 2022 या बोलो Asian Games 2023 में भाला फेंक प्रतियोगिता में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी बने हैं। नीरज चोपड़ा का जो थ्रो था वो था अठासी दशमलव आठ आठ metre. Next question, Asian Games 2022 में भारत ने किस खेल में 41 साल बाद स्वर्ण पदक जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, घुड़सवारी, यानी कि हॉर्स राइडिंग में Asian Games 2022 में भारत ने 41 साल के बाद गोल्ड जीता है। ये भी आपको ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट, स्वर्ण पदक जीतने वाली जो घुड़सवारी टीम है इसमें सुदीप्ति हजेला, दिव्य कीर्ति सिंह, अनुष अग्रवाल और हृदय छेड़ा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वें एशियाई खेलों में महिलाओं की 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल व्यक्तिगत स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने विश्व रिकॉर्ड बनाकर स्वर्ण पदक जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सिफ्त कौर समरा। सिफ्त कौर समरा ने 469.6 का स्कोर किया है, जो कि पिछले रिकॉर्ड से 2.6 अधिक है। सिफ्त कौर समरा एशियाई खेल 2023 में एकल प्रतिस्पर्धा में भारत को स्वर्ण दिलाने वाली पहली एथलीट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वें Asian Games 2022 में किस भारतीय राज्य के तीन खिलाड़ियों पर चीन ने एंट्री पर रोक लगा दी थी? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के जो तीन खिलाड़ी हैं इन पर रोक लगा दी थी एंट्री, इनकी एंट्री पर रोक लगा दी थी चीन ने। डिटेल में हम समझते हैं। भारत के तीन वुशु खिलाड़ियों नयमान वांगसू, ओनिलू तेगा, मे, मेपंग, मेपुंग लामगू को चीन ने एशियाई खेलों में एंट्री देने से वंचित कर दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, Asian games 2022 में भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला एथलीट कौन बनी है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी अन्नू रानी। अन्नू रानी जो है Asian Games 2022 में भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला एथलीट बनी है, ये आपने ध्यान रखना है। एशियाई खेलों का आयोजन कितने वर्ष बाद किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी चार वर्षों के अंतराल पर Asian Games का आयोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई खेलों का आयोजन किस संस्था द्वारा किया जाता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए एशियाई ओलंपिक परिषद, या बोल सकते हो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया जो है ये एशियाई खेलों का आयोजन करती है। अगर हम बात करें ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया की, इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1982 को, कहाँ पर? नई दिल्ली में। और मुख्यालय कहाँ पर है? कुवैत के कुवैत सिटी में। सदस्यता है 45 राष्ट्रीय ओलंपिक समितियां और अध्यक्ष काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है Sheikh Talal Fahad Al Sabah. Friends आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होना कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड है। फ्रेंड्स एग्जाम से पहले ना इस वीडियो कम से कम आप दो बार देखना, क्योंकि आपके एग्जाम में ना इस टॉपिक से क्वेश्चन आने ही हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, Asian Games का प्रतीक चिन्ह क्या है? सही आंसर है चमकता हुआ सूरज। तो सही आंसर क्या होगा इसका? Option A brightful rising sun, ठीक है। ब्राइटफुल राइजिंग सन जो है ये Asian Games का प्रतीक चिन्ह है। अगला क्वेश्चन, Asian Games का जनक किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी गुरुदत्त सौंधी। गुरुदत्त सौंधी को Asian Games का जनक कहा जाता है। गुरुदत्त सौंधी द्वारा भारत में Asian Games की शुरुआत की गई थी। Asian Games के नामकरण के लिए किसे जाना जाता है? तो आपका आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री थे। अब देखो फ्रेंड्स, आप सभी के लिए ना एक इंपॉर्टेंट टेबल आ गया है, ठीक है। इसमें ना मैं आपको ये बताऊंगा इस स्लाइड में कि ना जो भारत ने जो गोल्ड मेडल जीते हैं, किस खिलाड़ी ने गोल्ड जीता है, ठीक है। तो आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, अगले दो मिनट में ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन जो अभी आपको पढ़ाने वाला हूँ ना ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन ज़रूर बन, बनेंगे एग्जाम के लिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं हम, और लास्ट में दो क्वेश्चन का टेस्ट भी है आपके लिए। सबसे पहले फ्रेंड्स हम बात करते हैं शूटिंग की। शूटिंग में भारत ने 22 पदक जीते हैं, 7 गोल्ड है, 9 सिल्वर है, 6 ब्रॉन्ज है। भारत ने 7 स्वर्ण पदक में 2 स्वर्ण पदक व्यक्तिगत स्पर्धा और 5 स्वर्ण पदक टीम स्पर्धा में जीते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि जो गोल्ड दिलाया है किसने दिलाया है। सिफ्त कौर समरा ने 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल में गोल्ड जीता है भारत के लिए। उसके बाद है Palak Gulia 10 metre throw position rifle में इन्होंने भी गोल्ड जीता है।
ईशा सिंह तोमर और ऐश्वर्या प्रताप सिंह ने अलग अलग टीम स्पर्धा में चार चार पदक जीते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ईशा सिंह तोमर, इन्होंने वन गोल्ड और थ्री सिल्वर जीते हैं Asian Games 2023 में। और ऐश्वर्या प्रताप सिंह ने दो गोल्ड, एक सिल्वर, एक ब्रॉन्ज जीता है Asian Games 2023 में। अब हम बात करते हैं एथलेटिक्स की। एथलेटिक्स में भारत ने ना उनतीस पदक जीते हैं। ठीक है, मैं आपको अभी बताना चाहता हूँ कि भारत ने सबसे ज़्यादा पदक ना एथलेटिक्स में ही जीते हैं, उनतीस पदक हैं, जिसमें कि हैं छः गोल्ड, चौदह सिल्वर, नौ ब्रॉन्ज। सबसे पहले हम बात करते हैं अविनाश मुकुंद सांबले की। तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। पाँच हज़ार मीटर में इन्होंने रजत पदक जीता है। ये है इनकी फ़ोटो। नेक्स्ट हम बात करते हैं तजेंद्र तजिंदर पाल सिंह तूर की। शॉटपुट में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। नीरज चोपड़ा ने जैवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है। अनु रानी ने जैवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। पारुल चौधरी ने 5000 मीटर रेस में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है तीरंदाजी। तीरंदाजी में भारत ने नौ पदक जीते हैं, पाँच गोल्ड, दो सिल्वर, दो ब्रॉन्ज के साथ। ओजस प्रवीण देवताले ने व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। ज्योति सुरेखा वैनम ने व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। ओजस प्रवीण और ज्योति सुरेखा वैनम ने मिश्रित टीम में भी स्वर्ण पदक जीता है। अब हम बात करते हैं अदिति स्वामी, ज्योति सुरेखा वैनम और परमीत कौर। महिला टीम में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। प्रथमेश समाधान, अभिषेक वर्मा और ओजस प्रवीण ने पुरुष टीम में स्वर्ण पदक जीता है। अब हम बात करते हैं स्क्वैश की। स्क्वैश में भारत ने कुल मिला के पाँच पदक जीते हैं। पाँच पदक में दो गोल्ड है, एक सिल्वर है, दो ब्रॉन्ज हैं। दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू ने स्क्वैश मिक्स टीम में गोल्ड जीता है। यह फोटो से देख लो। उसके बाद हम बात करते हैं बैडमिंटन की। बैडमिंटन में भारत ने तीन मेडल जीते हैं, एक गोल्ड, एक सिल्वर, एक ब्रॉन्ज। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जो पुरुष युगल जोड़ी है, इसने स्वर्ण पदक जीता है। ये आप फोटो में देख लो। नेक्स्ट है रोहन बोपन्ना और रतुजा भोंसले, मिश्रित युगल में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, और आपको बताना चाहता हूँ टेनिस में भारत ने दो मेडल जीते हैं, एक गोल्ड एक सिल्वर। नेक्स्ट है कबड्डी में भारत ने दो पदक जीते हैं, दोनों ही गोल्ड हैं। महिला टीम ने भी गोल्ड और पुरुष टीम ने भी गोल्ड। नेक्स्ट हम बात करते हैं हॉकी की। पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक जीता है, महिला हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता है, यानी कि ब्रॉन्ज जीता है। नेक्स्ट है कुश्ती। कुश्ती में भारत ने छः मेडल जीते हैं, एक सिल्वर पाँच ब्रॉन्ज। दीपक पुनिया ने छियासी किलोग्राम वर्ग में रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, ये आप देख सकते हो।
फ्रेंड्स, ये पूरी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। आई होप आपको जितना भी कंटेंट मैंने प्रोवाइड कराया अच्छे से समझ में आ गया होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपकी Ravi Sir की मेहनत पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया है, आंसर आपने कॉमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है आपके लिए, उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? दूसरा क्वेश्चन है, भारत उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने फीडबैक भी ज़रूर देना है फ्रेंड्स, और आपने जय हिंद ज़रूर लिखना है क्योंकि भारत ने ना सौ से ज़्यादा मेडल जीते हैं और इतिहास रच दिया है भारत ने। और आप सभी के लिए अब गुड न्यूज़ है कि Ravi Sir की जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है उसको आप नोट डाउन कर लीजिए कॉपी में, W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपको जीके की पीडीएफ, Polity की पीडीएफ, History की पीडीएफ, हर सब्जेक्ट की पीडीएफ मिल जाती है। आपके Ravi Sir ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी पीडीएफ्स में, ठीक है। और इसी के साथ आप हमारा मोबाइल एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर लेना, Ravi Study IQ GK नाम से है, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। और डेली Current Affairs अगर आपने पढ़ना है तो Current Affairs by Ravi channel को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं ना आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.